जी हाँ, सभी को नमस्कार। नासुला नॉलेज यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कंप्यूटर का अगला चैप्टर आपके सामने लेकर आए हैं, जो है डाटा संचार, यानी कि DATA COMMUNICATION। इसके अंदर हम कवर करेंगे डाटा संचार क्या होता है, इसके लाभ, प्रकार, डाटा जो ट्रांसफ़र स्पीड है उसके बारे में, DATA COMMUNICATION जो माध्यम होते हैं कौन-कौन से हैं, नेटवर्क, इसके लिए महत्वपूर्ण उपकरण, नेटवर्क के प्रकार जैसे LAN, WAN, MAN, CAN और नेटवर्क टोपोलॉजी इत्यादि इत्यादि सभी इसके अंदर कवर किया जाएँगे। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि डाटा संचार होता क्या है। देखिए दोस्तों, डाटा संचार दो या दो से अधिक कंप्यूटर केंद्रों के बीच डिजिटल या एनालॉग डाटा का स्थानांतरण होता है। कहना क्या चाह रहा है कि दो या दो से अधिक कंप्यूटर केंद्रों के बीच डिजिटल या एनालॉग डाटा का जो स्थानांतरण होता है उसे ही डाटा संचार कहा जाता है। तो पहले इसके क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं और लास्ट में एक बार पूरे चैप्टर को कवर भी किया जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन, मेन फ्रेम या सुपर कंप्यूटर में एक्सेस के लिए यूजर्स अक्सर डैश का उपयोग करते हैं। तो यूजर्स जो अक्सर है मेन फ्रेम या सुपर कंप्यूटर में किसका इस्तेमाल करते हैं? दोस्तों ये किया जाता है टर्मिनल का। किसका? टर्मिनल का। अब ये टर्मिनल क्या चीज़ है दोस्तों? टर्मिनल जो होता है यह मेन फ्रेम या सुपर कंप्यूटर के संसाधनों का एक साझा इस्तेमाल करने के लिए बनाया जाता है, उसे टर्मिनल कहते हैं। नेक्स्ट, पर्सनल कंप्यूटर खालिस्तान बनाने के साथ कनेक्ट किए जा सकते हैं। तो दोस्तों पर्सनल कंप्यूटर जो है ना वो नेटवर्क बनाने के लिए साथ-साथ कनेक्ट किए जा सकते हैं। क्या? नेटवर्क बनाने के लिए। नेक्स्ट, टिपिकल नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण या शक्तिशाली कंप्यूटर कौन सा है? टिपिकल नेटवर्क की बात की इसने, तो टिपिकल नेटवर्क में जो होता है नेटवर्क जो सर्वर होता है दोस्तों, जो सर्वर इकट्ठा करता है बाकी जो उससे जुड़े हुए कंप्यूटर है उसका जो मेन डाटा संग्रह होता है उसे जिसे सर्वर बोलते हैं, वो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली कंप्यूटर होता है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। Next question number four, dash hardware और सॉफ्टवेयर का एक कॉम्बिनेशन है जो कंप्यूटिंग डिवाइसों के बीच सूचना के आदान प्रदान की सुविधा प्रदान करता है। तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच एक कॉम्बिनेशन बताया है, कौन होता है? हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच में जो एक नेटवर्क होता है वे कॉम्बिनेशन होता है दोस्तों। नेटवर्क जाल जो कंप्यूटिंग डिवाइसों के बीच सूचना के आदान प्रदान के लिए सुविधा प्रदान करता है। ऑप्शन ए यहाँ हमारा आगे सही हो जाएगा। नेक्स्ट, सर्वर्स वे कंप्यूटर है जो डैश से कनेक्टेड दूसरे कंप्यूटरों को रिसोर्सेज प्रोवाइड करते हैं। अभी आपको बताया था सर्वर में क्या होता है। सर्वर जो नेटवर्क के द्वारा दूसरे कंप्यूटर से जुड़े होते हैं, कंप्यूटर में पूरा डाटा संग्रह होता है। तो दोस्तों सर्वर्स वे कंप्यूटर है जो जो नेटवर्क से कनेक्टेड, किससे? नेटवर्क से कनेक्टेड दूसरे कंप्यूटरों को रिसोर्सेज प्रोवाइड करते हैं। क्वेश्चन नंबर छः, डायल अप इंटरनेट एक्सेस का एक लाभ निम्नलिखित है। तो दोस्तों डायल अप इंटरनेट एक्सेस का एक लाभ निम्नलिखित है। डायल अप इंटरनेट एक्सेस जो करता है उसका क्या लाभ है? यह ब्रॉडबैंड टेक्नोलॉजी का उपयोग करता है। क्या करता है? यह ब्रॉडबैंड टेक्नोलॉजी का उपयोग करता है। क्वेश्चन नंबर सात, डैश टोपोलॉजी में नेटवर्क कंपोनेंट एक ही केबल से कनेक्ट किए जाते हैं। दोस्तों बस टोपोलॉजी में, किसमें? बस टोपोलॉजी में जो नेटवर्क कंपोनेंट होते हैं एक ही केबल के साथ कनेक्ट किए होते हैं। नेक्स्ट, सूचना शेयर करने के लिए एक दूसरे से कनेक्टेड दो या अधिक कंप्यूटर से डैश बनता है। दो या अधिक कंप्यूटर से क्या बनता है दोस्तों? नेटवर्क बनता है। क्या बनता है? नेटवर्क बनता है। ऑप्शन नंबर ए, सूचना शेयर करने के लिए एक दूसरे से कनेक्टेड दो या अधिक कंप्यूटर से नेटवर्क बनता है। नेक्स्ट, बड़े पैमाने पर भौगोलिक रूप से अलग-अलग फैले हुए ऑफिस लैंस एक कॉरपोरेट डैश के उपयोग से कनेक्ट किए जा सकते हैं। तो यहाँ हमारा ऑप्शन हो जाएगा वाइड एरिया नेटवर्क। क्या? Wide area network. और दोस्तों वाइड एरिया नेटवर्क जो होता है ना, देशों को भी कनेक्ट करता है। किससे? देश, भौगोलिक क्षेत्र, ठीक है। अगर इसके बारे में हम पढ़ें तो यह नेटवर्क में कंप्यूटर आपस में लीज्ड लाइन, क्या लीज्ड लाइन या स्विच्ड सर्किट के द्वारा जुड़े होते हैं। और इसमें यह नेटवर्क व्यापारिक, व्यापक भौगोलिक क्षेत्र, देश, महादेश में फैला नेटवर्क का जाल है, ठीक है। अगर भारत में हम बात करें, भारत में सीएमसी द्वारा विकसित इंडोनेट WAN का उदाहरण है। ओके, आपने देखा होगा एटीएम जो होते हैं जिससे हम पैसा निकालते हैं, एनी टाइम मनी, यानी कि ऑटोमेटेड टेलर मशीन, तो ये भी एक वाइड एरिया नेटवर्क का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न में से कौन सा छोटा सिंगल साइट नेटवर्क है? छोटा सिंगल साइट लोकल एरिया की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो LAN हो जाएगा, लोकल एरिया नेटवर्क। क्या? Local area network. और जो दोस्तों ये लोकल एरिया नेटवर्क होता है, ये क्या होता है?
इसमें जो एक कंप्यूटर नेटवर्क है जिसके अंदर छोटे भौगोलिक क्षेत्र, भाई छोटा सा छोटा सा ज़मीनी क्षेत्र जहाँ जैसे घर, ऑफिस, भवन का एक छोटा सा समूह या हवाई अड्डा आदि में जो कंप्यूटर होते हैं ना, वो लैन के द्वारा नेटवर्क हो, जुड़े होते हैं आपस में, ठीक है, लोकल एरिया नेटवर्क के द्वारा आपस में जुड़े होते हैं। ओके, नेक्स्ट, लैन से जुड़े कंप्यूटर डैश, तो भाई लैन से जुड़े कंप्यूटर जो होते हैं ना, वो इंफॉर्मेशन और पेरिफेरल उपकरण शेयर कर सकते हैं। क्या? इंफॉर्मेशन और पेरिफेरल उपकरण शेयर कर सकते हैं, बस इतना ही। क्वेश्चन नंबर बारह, स्थानीय क्षेत्र नेटवर्किंग यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क LAN किसके लिए उपयोगी है? तो भाई ये किसके लिए उपयोगी है? ये व्यापारी के लिए। ओके, देखो रेलवे नहीं हो सकता क्योंकि रेलवे एक तो जम्मू कश्मीर वाला रेलवे, नीचे कन्याकुमारी वाला रेलवे, इतना बड़ा तो लैन नहीं हो सकता। बैंक, एक जम्मू कश्मीर में बैंक है, एक आ, क्या बोलते हैं कि भाई महाराष्ट्र में बैंक है, ये वाइड एरिया का नेटवर्क हो गया। तो भाई जो व्यापारी होता है, व्यापारी क्या करता है, अपने ऑफिस में बैठा रहता है, घर में, ऑफिस में, बिल्डिंग में, तो वो क्या करता है लैन के द्वारा, ओके, बाकी कंप्यूटर्स को देखता रहता है, लोकल एरिया नेटवर्क से जुड़े कंप्यूटर्स को, और डील करता रहता है। नेक्स्ट, टेलीफोन ब्रॉडकास्ट किस प्रकार के ट्रांसमिशन का उदाहरण है? टेलीफोन ब्रॉडकास्ट दोस्तों ये हाफ डुप्लेक्स होता है। क्या होता है? हाफ डुप्लेक्स का उदाहरण होता है। अभी ये हाफ डुप्लेक्स क्या चीज़ है इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए जो संचार चैनल के प्रकार होते हैं वो तीन होते हैं। एक होता है सिंप्लेक्स चैनल, एक होता है हाफ डुप्लेक्स चैनल और एक होता है दोस्तों फुल डुप्लेक्स चैनल। जो सिंप्लेक्स चैनल होता है उसमें क्या होता है, जो डाटा का प्रवाह होता है वो हमेशा एक ही डायरेक्शन में होता है। जैसे रेडियो स्टेशन से और आपने रेडियो चलाया और रेडियो सुन रहे हो आप, तो डाटा का प्रवाह हो रहा है कहाँ से कहाँ हो रहा है, एक ही डायरेक्शन में हो रहा है। किसमें? एक ही डायरेक्शन में। रेडियो से आपको सुनाई दे रहा है, लेकिन आप जो बोलेंगे वो रेडियो को नहीं सुनाई देगा। तो वो क्या है, सिंपल सॉरी सिंप्लेक्स चैनल है वो, ठीक है। अब आ जाते हैं दूसरा इसका प्रकार, संचार चैनल का दूसरा प्रकार, वो है half duplex channel. Half duplex channel में क्या होता है, इस चैनल में डाटा का प्रवाह दोनों दिशा में होता है, परंतु एक समय में एक ही दिशा में डाटा का प्रवाह होता है। यानी कि मैंने बोला तो सामने वाले को सुनाई देगा लेकिन वो बोल नहीं सकता, उसने बोला तो मुझे सुनाई देगा लेकिन मैं बोल नहीं सकता। एक ही दिशा में डाटा का प्रवाह होता है एक समय में, जिसे बोलते हैं हाफ डुप्लेक्स। लेकिन जो फुल डुप्लेक्स होता है, कौन सा फुल डुप्लेक्स है, उसमें क्या होता है, मैं बोलूँगा तो उसको भी सुनाई देगा और वो बोल भी सकता है बीच में, ठीक है। यानी कि डाटा का जो प्रवाह होता है ना दोनों दिशा में बराबर होता है, ठीक है। तो भाई कितने प्रकार के होते हैं संचार चैनल? तीन प्रकार के। एक होता है सिंप्लेक्स, एक होता है हाफ डुप्लेक्स, एक होता है फुल डुप्लेक्स। लेकिन यहाँ हमारा जो आंसर सही हो जाएगा वो हो जाएगा हाफ डुप्लेक्स, ठीक है। क्या? Half duplex. Question number fourteen, ब्रॉडबैंड तकनीक का उपयोग निम्न में से किस प्रकार के इंटरनेट कनेक्शन द्वारा किया जा सकता है? तो भाई ब्रॉडबैंड की बात कर रहा है तो ब्रॉडबैंड जो है ना डायल अप कनेक्शन के लिए, किसके लिए? डायल अप कनेक्शन के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट, विश्व का प्रथम कंप्यूटर नेटवर्क किसे माना जाता है? विश्व का प्रथम जो कंप्यूटर नेटवर्क है वो अर्पा नेट को माना जाता है। किसे? अर्पा नेट दोस्तों। ओके, नेक्स्ट, निम्नलिखित किस तकनीक में डाटा ट्रांसफ़र करने के लिए सोर्स डिवाइस और डेस्टिनेशन डिवाइस का लाइन ऑफ साइट में होना आवश्यक है? तो भाई लाइन ऑफ साइट यानी कि इंफ्रारेड, क्या इंफ्रारेड? ओके, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इंफ्रारेड। अब ये लाइन ऑफ साइट क्या होता है? यानी कि जो जिस दिशा में आप मान लो देख रहे हैं और आपके सामने कोई बिल्डिंग है, बिल्डिंग को आप देख रहे हैं, लेकिन आपके और बिल्डिंग के बीच में एक बड़ा पेड़ आ गया है, तो वो लाइन ऑफ साइट हो जाएगा। यानी कि आप जिस लाइन से उस चीज़ को देख रहे हैं बिल्डिंग को, तो पेड़ बीच में आ गया है, पेड़ को हटाया जाएगा, ठीक है, तो ये लाइन ऑफ साइट होती है। ओके, नेक्स्ट, प्रथम नेटवर्क जिससे इंटरनेट की नींव पड़ी कौन सा है? तो भाई प्रथम नेटवर्क जिससे इंटरनेट की नींव पड़ी वो अर्पा नेट ही है। कौन सा है? अर्पा नेट। नेक्स्ट, जब कई कंप्यूटरों को एक ही जगह पर जोड़ना होता है तो उसे क्या कहते हैं? भाई एक ही जगह पे एक बिल्डिंग में जोड़ना है ना, तो उसे LAN कहते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क। क्या बोलते हैं? LAN. नेक्स्ट, बैंकों द्वारा उपलब्ध कराई गई एटीएम की सुविधा किस नेटवर्किंग का उदाहरण है? हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं, ये वाइड एरिया नेटवर्क का उदाहरण है। वाइड बोले तो बहुत बड़े क्षेत्र में फैला हुआ, यानी कि व्यापक क्षेत्र में फैला हुआ नेटवर्किंग। तो यहाँ हमारा क्या हो जाएगा? व्यापक क्षेत्रीय नेटवर्किंग। ओके, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा समान समूह का नहीं है? यानी कि इनमें से कौन सा है जो अलग है? भाई इंटरनेट, रिंग, बस ये एक ही है, लेकिन एप्पल टॉक जो है ना अलग चीज़ है। क्या है? एप्पल टॉक अलग चीज़ है। नेक्स्ट, व्यापक क्षेत्र नेटवर्किंग यानी कि वाइड एरिया नेटवर्किंग किसके लिए उपयोगी नहीं है? ये पूछा है इसने, किसके लिए उपयोगी नहीं है? देखिए विदेश मंत्रालय के लिए है, नगर विमानन विभाग के लिए है, विदेशी बैंक के लिए है, लेकिन नगर निगम के लिए कोई ज़रूरी नहीं है। ठीक है, नगर निगम है इसके लिए नहीं है ये वाइड एरिया नेटवर्क। ओके, इसका तो किससे काम चल जाएगा? इसका चल जाएगा LAN से काम चल जाएगा। ठीक है, ओके, नेक्स्ट, डैश एक सेंट्रल कंप्यूटर है जो बहुत से पीसीज, वर्क स्टेशन और अन्य कंप्यूटरों के लिए डाटा और प्रोग्रामों के संग्रह को होल्ड करता है। तो भाई इनमें से कौन सा एक कंप्यूटर स्टेशन है? देखिए आपको पहले बताया है, जो सेंट्रल कंप्यूटर होता है ना, जिससे सभी कंप्यूटर जुड़े होते हैं, वो एक सर्वर का काम करता है। किसका? सर्वर का काम करता है। इसी तरह ये क्या बोल रहा है, एक सेंट्रल कंप्यूटर है जो बहुत से पीसीज यानी कि बहुत से कंप्यूटर, वर्क स्टेशन और अन्य कंप्यूटरों के लिए बहुत बड़ा वर्क स्टेशन, तो भाई वो ऐसा कौन सा हो जाएगा? वो सुपर कंप्यूटर हो जाएगा। कौन हो जाएगा? सुपर सॉरी सॉरी वो सर्वर हो जाएगा। वही हम बता रहे थे ना, तो वो क्या हो जाएगा? एक सर्वर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, सर्वर से जुड़े होते हैं ना सारे पीसी के पीसी, वर्क स्टेशन और अन्य कंप्यूटर, जहाँ डाटा का संग्रह होता रहता है, डाटा इकट्ठा होता रहता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस है, डैश एक बहुत ही सीमित भौगोलिक क्षेत्र है। सीमित भौगोलिक क्षेत्र यानी कि लिमिटेड एरिया। ओके, सीमित डैश एक बहुत ही सीमित भौगोलिक क्षेत्र सामान्यतः एक ही बिल्डिंग में पर्सनल कंप्यूटर को टिपिकल कनेक्ट करता है, एक ही बिल्डिंग में, यानी कि लोकल, लोकल एरिया नेटवर्क यानी कि लैन। नेक्स्ट, लैन से जुड़े कंप्यूटर डैश सकते हैं। तो भाई जो लैन से जुड़े कंप्यूटर है ना, वो डैश सकते हैं, तेज़ी से चल सकते हैं, नो, ऑनलाइन जा सकते हैं, नो, ईमेल कर सकते हैं, नो, इंफॉर्मेशन और पेरिफेरल जो एक्सिपमेंट जो शेयर है ना, वो कर सकते हैं। तो भाई इंफॉर्मेशन और पेरिफेरल एक्विपमेंट शेयर कर सकते हैं जो लैन में जुड़े होते हैं, बस। लेकिन जो वैन होते हैं ना दोस्तों, वो तेज़ी से चलते हैं, ईमेल कर सकते हैं, ऑनलाइन जा सकते हैं, वाइड एरिया नेटवर्क वाले। ओके, एक होता है कैन, कैंपस एरिया नेटवर्क, एक कैंपस के अंदर, एक क्षेत्र के अंदर। नेक्स्ट, किसी टिपिकल नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण या शक्तिशाली कंप्यूटर कौन सा है? तो भाई किसी टिपिकल नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण और शक्तिशाली कंप्यूटर जो होता है ना, वो नेटवर्क सर्वर होता है। क्या होता है? नेटवर्क जो सर्वर होता है वो होता है सबसे शक्तिशाली, क्योंकि वहीं पे डाटा का संग्रह होता रहता है। नेक्स्ट, डम्ब टर्मिनल क्या है? भाई डम्ब टर्मिनल पूछा है, ये नगण्य इंटेलिजेंस वाला टर्मिनल होता है। क्या होता है? नगण्य इंटेलिजेंस वाला टर्मिनल होता है डम्ब टर्मिनल, या इसे हम नगण्य इंटेलिजेंस वाला कंप्यूटर भी कह सकते हैं। Okay, next question number twenty seven, निम्न में से किसका संदर्भ छोटे एकल साइट नेटवर्क से है? भाई छोटे एकल साइट, एक ही साइट नेटवर्क से है, यानी कि LAN, local area network है। नेक्स्ट, कंप्यूटर नेटवर्क में कौन से प्रकार का संसाधन सामान्यतः शेयर किया जा सकता है? ये पूछ रहा है कंप्यूटर नेटवर्क में कौन सा संसाधन है जो शेयर किया जा सकता है। देखिए, एक कंप्यूटर मेरे पास लगा हुआ है, एक आपके पास लगा हुआ है, एक किसी और के पास लगा हुआ है, रहते हम सभी एक ही बिल्डिंग में हैं। तो जो प्रिंटर होता है ना दोस्तों, उस एक ही प्रिंटर से सभी के सभी प्रिंट निकाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सभी कंप्यूटर के लिए अलग प्रिंट हो, आ, प्रिंटर हो। ओके, तो क्या शेयर कर सकते हैं? प्रिंटर्स। ओके, नेक्स्ट, कार्यालय, ऑफिस लैंस जो भौगोलिक तौर पर बड़े पैमाने पर बिखरे हुए हैं, उनको कॉरपोरेट डैश के प्रयोग से जोड़ा जा सकता है। तो यहाँ हमारा ऑप्शन नंबर डी शुरू हो जाएगा, सही हो जाएगा, वैन। तो भाई कार्यालय, ऑफिस, LAN जो भौगोलिक क्षेत्र पर बड़े पैमाने पर फैले हुए हैं, ठीक है, भौगोलिक के बड़े क्षेत्र पर फैले हुए हैं, तो उसे वाइड एरिया नेटवर्क के अंतर्गत जोड़ा जा सकता है। नेक्स्ट, डैश एक नियमों, एक डैश नियमों का सेट है। तो भाई एक डैश नियमों का सेट है, जो प्रोटोकॉल होता है ना वो एक नियमों का सेट होता है दोस्तों। क्या प्रोटोकॉल जो होता है वो नियमों का सेट होता है, मतलब प्रोटोकॉल किसी भी नेटवर्क में विशेष नियमों तथा मानकों का समूह होता है। इसके नियमानुसार डाटा स्थानांतरण तथा आपस में एक दूसरे कंप्यूटरों से जोड़ा जा सकता है या जोड़ा, जोड़कर बनाया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट, टर्मिनल क्या है? तो दोस्तों टर्मिनल क्या है? वह पॉइंट जिस पर डाटा कंप्यूटर में प्रवेश करता है उसे टर्मिनल कहते हैं, या निकलता है। भाई वो जगह, वो स्थान जहाँ से डाटा जो है ना वो कंप्यूटर में एंट्री करता है या निकलता है उसे टर्मिनल कहा जाता है। क्या? टर्मिनल कहा जाता है। आपने देखा होगा जब वर्क करते हैं कंप्यूटर पे, बोले भाई टर्मिनल को थोड़ा चेक कर लो, ये वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। अगर डाटा आउट नहीं हो रहा है, प्रिंट आउट नहीं हो रहा है, तो टर्मिनल को चेक कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, उस डिवाइस को क्या कहते हैं जो केबल के प्रयोग के बिना नेटवर्क से कनेक्ट कर देती है? तो भाई केबल के प्रयोग के बिना नेटवर्क से जो कनेक्ट कर देती है उसे क्या कहते हैं? यानी कि तार का भी प्रयोग ना किया जाए, बिना तार का, तो बिना तार का क्या कहता है? वायरलेस होता है। क्या होता है? वायरलेस होता है। ये बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं Question number thirty three, computer dash में दो या अधिक कंप्यूटर और अन्य डिवाइसेज होते हैं जो डाटा और प्रोग्राम शेयर करने के लिए कनेक्टेड होते हैं। भाई डाटा और प्रोग्राम शेयर करने के लिए कनेक्टेड होते हैं, वो क्या होते हैं? नेटवर्क। कंप्यूटर नेटवर्क में दो या अधिक कंप्यूटर और अन्य डिवाइसेज होते हैं जो डाटा और प्रोग्राम शेयर करने के लिए कनेक्टेड होते हैं। तो यहाँ हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। दोस्तों ये 33 क्वेश्चन हमने कवर किए हैं, अभी इनकी की आपके सामने है, एक बार देख लेते हैं पूरे लेसन को भी। वीडियो को पॉज करके आप इजीली से रीड कर सकते हैं।
इसमें देखिए information transfer speed, information transfer speed को बिट्स और बॉड्स रेट में मापा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और एक सेकंड में जो ट्रांसफ़र की गई जब बिट्स होती की गति होती है दोस्तों, उसे बिट रेट कहते हैं। क्या कहते हैं? बिट रेट। एक सेकंड में ट्रांसफ़र की गई बिट्स की जो गति होती है उसे बिट रेट कहते हैं। और एक सेकंड में सिग्नल की अवस्था में परिवर्तन कितनी बार होता है उसे बॉड रेट कहा जाता है।
दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा। ओके, thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ रहे, आप स्वस्थ रहें।